बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा टॉपिक है radial nerve. Main branches of the brachial plexus हमने बनाया था, उसका निमोनिक्स मारमू, और मारमू में हम पढ़ रहे हैं radial nerve को, ठीक है ना, आर को। और इसकी जो से anterior on anterior horn on the spinal cord से जो ब्रांचेस आती हैं वो टी फाइव से सी फाइव से सर्विकल वर्टिब्रा सी फाइव से टी वन तक होती है, और ये पोस्टीरियर कॉर्ड से आ रही होती है, ठीक है। ये आप इधर देखें तो ये हमारे पास radial nerve है और ये पोस्टीरियर कॉर्ड से आ रही है, और इसकी जो सी नर्व सप्लाई कहाँ से आ रही है तो C five to T one, ठीक है ना। तो ये हमारे पास पोस्टीरियर पोस्टीरियर कॉर्ड और ये radial nerve है ब्रैकियल प्लेक्सिस में। अच्छा, जो हमारे पास radial nerve है ये हमारे पास एक्सिला से directly posterior compartment of the arm जो सा होता है उसमें इंटर हो जाती है बिटवीन द ट्राइसेप्स ब्रैकी का lateral head and triceps brachii का लॉन्ग हेड, और इसको यहाँ पर सप्लाई भी कर देती है। एक्सिला से डायरेक्टली फोर आर्म के पोस्टीरियर कंपार्टमेंट में ये इंटर होती है। और अब हम इसको इसका कोर्स देखते हैं। ये देखें, ये एक्सिला से आ रही है और डायरेक्ट जोन से होती है ना, ये फो जो posterior compartment of the forearm और उधर इंटर हो जाती है। अच्छा, ये अगर हम radial nerve को देखें तो ये हमारे पास ये radial nerve है जो कि एक्सिला से direct posterior posterior compartment of the forearm में इंटर होती है, और रेडियल ग्रूव वाले एरिया में जो कि पोस्टीरियर जो तो पोस्टीरियर ऑफ द शाफ्ट होता है, तो रेडियल ग्रूव में ये प्रोफंडस, ये जो रेड रेड नज़र आ रही है, प्रोफंडस ब्रैकियल आर्टरी के साथ अकम्पनी कर रहा होता है, अकम्पनी कर रही होती है radial nerve. Profundus brachial artery जो है ब्रैकियल आर्टरी की डीप ब्रांच है, जो पोस्टीरियर जिसे हम ब्रांच कहते हैं ब्रैकियल आर्टरी की, वो है। उसके साथ ये रेडियल रेडियल ग्रूव जो होता है उसमें अकम्पनी कर रही होती है पोस्टीरियर ऑफ द शाफ्ट, और यहीं और इसी पॉइंट पर जो है radial nerve direct content contact यानी कि डायरेक्टली जाकर शाफ्ट ऑफ द ह्यूमरस को भी टच कर रही होती है, ठीक। जब रेडियल ग्रूव ख़त्म होता है तो ये तो ये लैटरल इंटरमस्कुलर सेप्टम को पिर्स करती है और anterior compartment of the arm में हमारे पास इंटर हो जाती है। ये अगर हम स्नेल में देखें तो ये देखें, ये हमारे पास एंटीरियर कंपार्टमेंट है, ये पोस्टीरियर कंपार्टमेंट है। इसको जो फिर एंटीरियर पोस्टीरियर कंपार्टमेंट से <coughs> फिर सेप्टम फाइब्रस सेप्टम आता है जो कि एंटीरियर कंपार्टमेंट और पोस्टीरियर कंपार्टमेंट को सेपरेट कर रहा होता है। जो मीडियल साइड पर होते हैं उसे मीडियल उसे हम मीडियल इंटरमस्कुलर सेप्टम कहते हैं। जो लेटरल साइड पर होता है उसे लेटरल इंटरमस्कुलर सेप्टम कहते हैं, ठीक है ना।
तो इधर देखें, इन्होंने जो हमारे पास ये radial nerve दिखाई हुई है और प्रोफंडस आर्टरी दिखाई है और ये हमारे पास जो सा रेडियल ग्रूव दिखाया हुआ है। तो रेडियल ग्रूव में ये हमारे पास रेडियल आर्टरी और इन, और प्रोफंडस आर्टरी जो सा कंपनी कर रही हैं। जब ये ये जो ये ये जो उनसा क्रॉस सेक्शन है, ये कोरैकोब्रैकियालिस मसल जहाँ पर middle of the shaft of the humerus insert हो रहा होता है, वहाँ तक का लिया गया है। रेडियल ग्रूव अभी ख़त्म नहीं होता, ठीक है ना। जहाँ पर फिर रेडियल ग्रूव ख़त्म होता है तो ये फिर इस लैटरल इंटरमस्कुलर सेप्टम को पिर्स करती है और anterior compartment of the arm में आ जाती है। ये कोरैकोब्रैकियालिस मसल जो सा होता है जहाँ पर इंसर्ट हो रहा है तो, तो यहाँ से अभी यहाँ पर रेडियल ग्रूव जो सा है ख़त्म नहीं हुआ, तो यहाँ पर इसका क्रो वो इसको क्रॉस सेक्शन लिया गया है यहाँ तक, जहाँ पर कोरैकोब्रैकियालिस मसल इंसर्ट हो रहा होता है। ये देखें, ये एक्सिला से direct posterior compartment, posterior forearm, posterior arm के कंपार्टमेंट में इंटर हो रही है और प्रोफ, ये प्रोफंडस ब्रैकियल आर्टरी है उसको अकम्पनी कर रही है और रेडियल ग्रूव में एक दूसरे के साथ अकम्पनी करते हुए जा रहे हैं और यहाँ पर ये रेडियल ग्रूव ख़त्म हो जाता है। ये देखें, ये हमारे पास एक्सिला से डायरेक्टली जो उनसे होता है पोस्टीरियर कंपार्टमेंट में इंटर हो रही है और यहाँ पर ब्रैकियल आर्टरी को ये फॉलो कर रही है। फिर जो रेडियल ग्रूव है तो रेडियल ग्रूव में प्रोफंड brachial artery profundus brachial artery देती है और ये फिर प्रोफंडस ब्रैकियल आर्टरी को रेडियल ग्रूव में फॉलो करती है। जैसे जब इधर रेडियल ग्रूव ख़त्म होता है तो लैटरल इंटरमस्कुलर सेप्टम को ये पिर्स करती है और फिर anterior compartment of the anterior compartment of the arm में आ जाती है। एंटीरियर कंपार्टमेंट ऑफ आर्म में ये ब्रैको रेडियलिस मसल और ब्रैकियलिस मसल, ये जो ब्रैकियलिस मसल है ये तो muscle he anterior compartment of the arm है, लेकिन जो ब्रैकियो रेडियलिस है ये यहाँ से ओरिजिनेट हो रहा होता है और फोर आर्म तक जा रहा होता है, ठीक है। तो इन दो मसल के दरमियान ये ट्रैवल करती है और फिर ये एल्बो जॉइंट तक पहुंचती है और एल्बो जॉइंट के superficial to the lateral epicondyle ये ट्रैवल करती है। ये हमारे पास ब्रैकोरेडियलिस मसल है जो कि ये आर्म में भी है और फोर आर्म में इस तरह ये आ रहा है, ठीक है ना। ये ब्रैको ब्रैकियोरेडियलिस मसल और रिस्ट तक जाता है, रिस्ट जॉइंट तक, आर्म से शुरू होकर रिस्ट जॉइंट तक जाता है, ठीक है। और ये हमारे पास जो है ब्रैकियलिस मसल है जो कि आर्म में मौजूद होता है और इसकी इंसर्शन जो उनसे हमारे पास फोर आर्म में जा रही होती है अल्नर ट्यूबरोसिटी तक, ठीक है ना। ये हमारे पास ब्रैकियलिस मसल है। अगर इधर देखें तो इस तरह ये हमारे पास जब रेडियल लैटरल इंटरमस्कुलर सेप्टम से पिर्स करके ये anterior compartment of the arm में इंटर होती है तो इन ब्रैकियलिस मसल और ब्रैकोरेडियलिस मसल और ब्रैकियलिस मसल के दरमियान में ट्रेवल करके anti superficial to the lateral epicondyle आती है।
अच्छा अब जब superficial to the lateral epicondyle आती है तो ये डिवाइड तो ये डिवीजन देती है, एक deep branch of the median nerve होती है। अच्छा और जब ये डिवीजन देखें तो एक को हम सुपरफिशियल ब्रांच कह देते हैं ऑफ the median nerve, जो कि कंटिन्यूएशन होती है radial nerve की, और डीप ब्रांच जो सी देती है, डीप ब्रांच जो सा होता है वो मसल हमारे पास सुपिनेटर मसल, सुपिनेटर मसल को पिर्स करती है और पिर्स करके posterior compartment of the forearm में चली जाती है। लेकिन जो सुपरफिशियल ब्रांच है ये कंटिन्यूएशन होती है radial nerve की। ये जो हमारे पास या ब्रैकियालिस, जो ब्रैकियालिस मसल है उसके अंडर रिस्ट जॉइंट तक उसके अंडर रहती है, फिर उसको उसके डीप चली, उसके डीप जाती है, डीप जाकर posterior compartment of the posterior compartment of the hand में आती है और superficial to the extensor retinaculum में जाकर ये posterior lateral aspect of the hand को सप्लाई करेगी। इसको हम देखते हैं कि ये किस तरह जाती है कि ब्रैकी रेडियलिस मसल के अंडर ट्रेवल करती रहती है रिस्ट जॉइंट तक और फिर डीप जाती है और फिर पोस्टीरियर ऑफ the hand में आ जाती है। ये देखें, ये हमारे पास superficial branch of radial nerve जो होते हैं ना, ये पोस्टीरियरली, पोस्टीरियर है, पोस्टीरियर दिखाया गया, ठीक है। तो वहाँ से ये एंटीरियरली जो है ना, जो सा ब्रैकियोरेडियलिस मसल के अंडर पड़ी थी और उसने फिर उसे डीप करके और ये निकल के फिर पोस्टीरियर कंपार्टमेंट में आ रही है, पोस्टीरियर और the lateral aspect of the hand, ठीक है ना, lateral aspect of the hand और 3.5 जो सा होता है area of the hand on the lateral aspect पर ये सप्लाई दे रही होती है। ये ये हमारे पास इसकी ब्रांचेस जा रही हैं, ठीक है, superficial branch of the hand, और ये हमारे पास फोर आर्म में किसी मसल को सप्लाई नहीं देती। ये देखें, ये वही जो सा है डीप होकर फिर पोस्टीरियर कंपार्टमेंट पे आ रही है और एक्सटेंसर रेटिनेकुलम के सुपरफिशियली जाती है और फिर ये हमारे पास ब्रांचेस ब्रांच दे देती है और 3.5 of the lateral aspect of the dorsum of the hand में ये हमारे पास सप्लाई दे रही होती है। ये हमारे पास सुपिनेटर मसल है जिसको डीप ब्रांच पेश करती है, उसको हम देखते हैं किस तरह पेश करती है। ये हमारे पास जो सी radial nerve, radial nerve आ रही है और ये कंटिन्यूस हो जाती है सुपरफिशियल ब्रांच, और जो ये डीप ब्रांच हमारे पास देती है वो सुपिनेटर मसल को पिर्स करती है। <coughs> जब सुपिनेटर मसल को पिर्स करती है तो उसको हम डीप ब्रांच कह रहे हैं, ठीक है ना। और उसको पिस करके जब ये पोस्टीरियर कंपार्टमेंट पे आ जाती है यहाँ इस लेवल पर, तो इसे हम कहते हैं पोस्टीरियर इंट्रोशियस नर्व का नाम दे देते हैं और ये posterior compartment of the forearm जितने भी मसल हैं उनको सप्लाई करती है, ठीक है। यहाँ पर जब इसने पिर्स किया, पिर्स करके पोस्टीरियर कंपार्टमेंट में इस लेवल तक आई तो इसे हम पोस्टीरियर इंट्रोशियस, इसी को डीप ब्रांच को पोस्टीरियर इंट्रोशियस नर्व का नाम दे देते हैं।
ये अगर आप थ्री डी में देखें तो ये वही हमारे पास सुपरफिशियल कंटिन्यूस हो रही है, ये डीप ब्रांच आ रही है, तो यहाँ पर डीप ब्रांच है, ये इसको सुपिनेटर मसल को पीस करके पोस्टीरियर कंपार्टमेंट में आ रही है और पोस्टीरियर कंपार्टमेंट में हम इसको नाम चेंज कर देते हैं, जिसे पोस्टीरियर इंट्रोशियस नर्व का नाम देते हैं। ये इधर आप फिर ओवरऑल भी देख सकते हैं कि ये हमारे पास नर्व आई, ये कंटिन्यू कंटिन्यूएशन है superficial branch of the radial nerve जो से कंटिन्यूएशन है, और ब्रैको रेडी ब्रैकियो रेडियलिस जो सा मसल होता है उसके अंडर ट्रैवल करती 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 रहती है और distal of the forearm में जाकर ये उसको डिसेंड करती है एंटीरियरली से डिसेंड करके फिर posterior compartment of the arm में आती है। पोस्टीरियर कंपार्टमेंट ऑफ आर्म में सुपर एक्सटेंसर रेटिनेकुलम के सुपरफिशियल ट्रैवल करती है और lateral aspect of the 3.5 of the hand को ये सप्लाई दे देती है, ठीक। और जो हमारे पास डीप ब्रांच है उसने सुपर उसने सुपिनेटर मसल को पिस किया, जब वो पिस करके पोस्टीरियर कंपार्टमेंट आई तो उसे पोस्टीरियर इंट्रोशियस नर्व का नाम दे दिया और पोस्टीरियर कंपार्टमेंट के जितने भी मसल हैं ऑफ the four arm के उसको ये सप्लाई दे देगी। ये ये जो है हम उस सुपरफिशियल जो नर्व आ रही होती है उसकी अगर बात करें तो पाल्मर एस्पेक्ट में 1.5 को जो सा होता है अल्नर नर्व दे रही होती है और अल्नर नर्व ही मीडियल एस्पेक्ट में डोर्सम ऑफ the hand को 1.5 कवर कर रही होती है। <coughs> और पाल्मर एस्पेक्ट में मीडियल नर्व जो सी होती है ये 3.5 पार्ट ऑफ the hand को सप्लाई दे रही होती है। और जो डोर्सम ऑफ हैंड में जो हमारे पास radial nerve है वो three point three point five वो हमारे पास three point five part of the lateral aspect of the hand but proximal या मिडल फ्लेंजिस तक, ठीक है। और जो डिस्टल फ्लेंजिस है ना 3.5 डिस्टल फ्लेंजिस हैं 3.5 वो हमारे पास जो है ना वो मीडियन नर्व दे रही होती है। और <coughs> लेकिन प्रोक्सिमल और मिडल फ्लेंजिस तक जो है हमारे पास वो वो रेडियल radial nerve की जो सुपरफिशियल ब्रांच होता है radial nerve है वो सप्लाई दे रही होती है, ठीक है। और इसको आप ये तसल्ली से देख भी लें। अच्छा ये देखें, ये हमारे पास जो सी है ना सुपरफिशियल सुपरफिशियल जो सी होती है वो ऐसे सीधी continuation of the radial nerve होती है, कंटिन्यूएशन जाती है। और ये distal of the forearm में जो हमारे ब्रैकियोरेडियलिस मसल के अंडर ट्रैवल करती रहती है, फिर फोर पीछ पोस्टीरियरली डीप चल जाती है, डीप जाकर ये फिर सुपरफिशियल हो जाती है और ये बैक ऑफ the hand में आ जाती है। और फिर बैक ऑफ the hand से ये हमारे पास जो है एक्सटेंसर एक्सटेंसर रेटिनेकुलम एक्सटेंसर जो रेटिनेकुलम है उसके सुपरफिशियल जाती है। ये मैंने जो ब्लैक पॉइंटर से लगाया। और जो ये डीप ब्रांच है ये सुपिनेटर मसल को पियर्स करती है और यहाँ पोस्टीरियर और posterior compartment of the forearm जो है उसको सप्लाई करती है, ठीक है ना। अब इसको अगर हम स्नेल की जो स्कीमेटिक डायग्राम बनी है उसको देखें तो हमारे पास जो radial nerve है सी फाइव से सी टी वन तक इसका रूट आ रहा होता है ब्रैकियल प्लेक्सिस में। <coughs> अच्छा, एक्सिला में ये क्या करता है? एक्सिला में posterior cutaneous nerve of the arm देती है और एक ब्रांच देती है ट्राइसेप्स के लिए, ट्राइसेप्स लॉन्ग हेड को। वो कौन सी वो ब्रांच देती है? एक्सिला ही में। एक्सिला से ट्रेवल करके वो posterior posterior compartment of the arm में आ जाती है, posterior cutaneous nerve of the arm बन जाती है। Posterior cutaneous nerve of the arm का मतलब यह है कि पोस्टीरियर कंपार्टमेंट ऑफ द जो आर्म है उसको जो स्किन की सारी सप्लाई है वो दे रही होती है radial nerve की ब्रांच, ठीक है। और इसके बाद ये फिर आर्म में आ जाती है। आर्म में ये हमारे पास जो सा है फिर ब्रांच देती है medial medial head of the triceps के लिए और lateral head of the triceps के लिए, ठीक है ना। और यहाँ पर एक lower lateral cutaneous nerve of the arm, यानी कि lateral aspect of the arm की जो लोअर स्किन है उसको ये सप्लाई देती है। और इधर ही आर्म ये posterior cutaneous nerve of the forearm, अब ब्रांच ये आर्म में देती है लेकिन जो स्किन को सप्लाई जो सी होती है वो फोर आर्म में हो, होती है पोस्टीरियर कंपार्टमेंट में जाकर, ठीक है ना। लेकिन जो ब्रांच दे रही है वो हमारे पास आर्म में ही दे रही है। फिर हम फिर ये लेटरल इंटरमस्कुलर सेप्टम को जब उसने पीस किया था और फिर एंटीरियर कंपार्टमेंट में आई थी तो ब्रैकियालिस मसल को स्मॉल पार्ट देती है, ब्रैकियोरेडियालिस मसल जो सा होता है उसकी इंसर्शन यहाँ तक जा रही होती है, ओरिजिनेशन ओरिजिनेशन यहाँ से हो रही होती है, तो एक्सटेंसर कार्पाई भी यहाँ तक जो सा होता है ह्यूमरस अपर कंपार्टमेंट तक आ रहा है, तो इसलिए इन इन मसल को सप्लाई करती है। फिर मैंने बताया हुआ है कि जॉइंट से जो भी नर्व या आर्टरीज पास कर रही हो तो वो हमारे पास जॉइंट को सप्लाई देती जाती है। एल्बो जॉइंट रास्ते में आते हैं तो एल्बो जॉइंट को सप्लाई देती है। अच्छा, अब इसको देख लेते हैं तो ये lower lateral cutaneous nerve of the arm forearm कैसे है। अच्छा, ये देखें, अब upper lateral cutaneous nerve of the arm जो lateral side of the skin है वो कवर करती है एक्सिलरी नर्व की एक कुटेनियस ब्रांच आती है, लेकिन लोअर साइड जो कवर करती है वो radial nerve की एक कुटेनियस ब्रांच आती है, वो कवर कर रही होती है, ठीक है। अब अगर फोर आर्म में आए तो हमारे पास ये दो ब्रांचें देती है, deep branch of the ulnar nerve जो सुपिनेटर मसल को पिर्स करती है और पोस्टीरियर कंपार्टमेंट में आ जाती है और सारे पोस्टीरियर कंपार्टमेंट मसल में ये रन कर रही होती है।
और इधर सिर्फ इतना आप लिख दें काफ़ी होगा। इसके सुपरफिशियल और डीप लेयर ऑफ द जो muscle of the forearm है उनके दरमियान में ट्रैवल कर रही होती है। और सुपरफिशियल लेयर में कौन से मसल आ जाते हैं? Extensor carpi radialis brevis, supinator, extensor digitorum, extensor digiti minimi, extensor carpi ulnaris. और डीप ब्रांच में कौन से? Abductor pollicis longus, extensor pollicis longus, extensor pollicis brevis and extensor indicis. ठीक है, ये सुपरफिशियल जो ब्रांच है ये कंटिन्यूएशन होती है। इधर ये थोड़ी सी साइड करके दिखाएगी, ये कंटी ये कंटिन्यूएशन होती है मेन radial nerve की, जो कि फोर आर्म में कोई सप्लाई नहीं देती, लेकिन जो डोर्सम ऑफ the hand जो ब्रैकियल रेडियल ब्रैकियो रेडियलिस मसल के अंडर ट्रैवल कर रही थी, फिर उसने डीप गई थी और posterior of the posterior of the hand आ गई थी। तो पोस्टीरियर ऑफ the hand में ये lateral side of the dorsum of the hand और लेटरल 3.5 फिंगर को प्रोक्सिमल या मिडल फ्लेंजेस तक कवर कर रही होती है, क्योंकि आगे जो से 3.5 जो फ्लेंजेस हैं डिस्टल उसको मीडियन नर्व जो सी थी वो दे रही थी। तो होपफुली इंशाल्लाह अगर आप इसको सुन लेते हैं तो इसके बाद कोई क्यूरी नहीं रहेगी और आपको पढ़ना नहीं पड़ेगा इंशाल्लाह। Thank you.